आज मैं ये प्लेन ब्लैक टी शर्ट के ऊपर पेंट करने वाली हूँ।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आप Dress के नीचे आप कोई भी आर्ट पेपर या फिर इस तरीके की कार्डबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। और कलर के लिए ये है फेविक्रिल की एक्रेलिक कलर, मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएगी। और ये थोड़ी सी बड़ी टाइप की है, ये मैंने अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट मुझे याद नहीं आ रहा है। ये वाइट कलर और भी कई कई शेड मैंने लिया है। आपको ये छोटी टाइप की बॉटल मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ और चार नंबर की राउंड ब्रश। आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट की थी मैं कोई अल्फ़ाबेट टाइप की कुछ टी शर्ट के ऊपर पेंट करके दिखाऊं। तो ये बहुत आसान सा तरीका है, आप कोई भी प्लेन टी शर्ट के ऊपर टी शर्ट के बैक पे भी कर सकते हैं या फिर फ्रंट के भी पे भी आप कर सकते हैं। तो ब्लैक के ऊपर ये वाइट कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप कोई भी कलर से कर सकते हैं, आप लाइट कलर यूज़ करें डार्क कलर के ऊपर तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पर मैंने कोई पेंसिल से उतना टाइप की मैंने आई मीन डार्क करके मार्क नहीं किया है, बस किया है थोड़ी सी एकदम लाइट करके। तो आप पहले अच्छे से मार्क करके आई मीन आउटलाइन बना के उसके बाद कर सकते हैं। तो कोई प्लेन टी शर्ट के ऊपर आप अगर ये करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और क्योंकि ये ब्लैक के ऊपर और ये वाइट बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बट इसके ऊपर अगर मैं स्काई ब्लू यूज़ करती तो भी अच्छा लगता। अगर आप कोई डार्क कलर के ऊपर ट्राई करते हैं ना तो ज़्यादातर लाइट कलर यूज़ करें, जैसे कि white, flesh tint, lemon yellow, इस टाइप की। तो यहाँ पर एक फ्लावर होगा इस तरीके से आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा आसान सा एक फ्लावर है, राउंड ब्रश से ही मैं कर रही हूँ और वाइट कलर से ही। और अगर आप अगर आपकी टी शर्ट लाइट कलर के है तो आप ये डार्क कलर यूज़ करें। तो यहाँ पर मैं लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पर लाइट ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने सारे यहाँ लाइट कलर ही यूज़ कर रही हूँ। और इसको ना आप वॉश भी कर सकते हैं, कुछ भी नहीं होगा। और हमेशा इसको हाथ से ही वॉश करें। और जो जो है मैं बाद में बता रही हूँ आपको। तो ये देखिए मैंने ये लाइट ग्रीन कलर क्या है, ये एक बार में अच्छे से शेड इसकी जो प्रॉपर है वो नहीं आती है, इसलिए मुझे एक बार नहीं दो बार नहीं बल्कि मैं यहाँ <laughs> चार पांच बार इसके ऊपर करने वाली हूँ, क्योंकि ये लाइट ग्रीन कलर में ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है। और वाइट कलर में भी मैं एक बार में ये अच्छे से जो शेड आप चाहते हैं ना तो एक बार में नहीं आती है, तो आप दो बार कर सकते हैं। बट ब्रश में ना कलर बहुत ज़्यादा लेके आप यूज़ मत करें, बस थोड़ी सी कलर लेके ही करें, नहीं तो वो कड़क टाइप की हो जाती है।
तो ये देखिए, ये एक बाली तो कंप्लीट हो गई है। अब मैं दूसरी जो है ना वो दिखा रही हूँ आपको और ये मैं पहन के भी आपको दिखा दूँगी। तो ये देखिए, आई होप आपको अच्छा लगे। कैसे मैं लग रही हूँ आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना। तो अब चलते हैं नेक्स्ट। तो ये भी आप टी शर्ट के ऊपर कर सकते हैं, बट मेरे पास ना और टी शर्ट नहीं था ये ऐसे प्लेन वाली, तो मैं इस टाइप की ड्रेस के ऊपर कप आई मीन करके दिखा रही हूँ। तो पहले पेंसिल से आप इस तरीके से लिख सकते हैं। पेंसिल से अगर आप लिखेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा होगा, लाइट करके ही लिखें। तो इसको आप पेंट करने के बाद आप 24 फोर आवर्स के लिए इसको ऐसे रख दीजिए, कुछ मत करें। उसके बाद बैक साइड पे, आई मीन जहाँ पर आपने कलर किया है ना, बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना बस, और कुछ नहीं करना है आपको। और उसके बाद 72 आवर्स के बाद अगर आपको लगे कि वॉश करना ज़रूरी है तो ही वॉश करें, नहीं तो रहने दीजिए, कोई बात नहीं। जब भी आपको वॉश करना है तभी करें। और वॉश के टाइम आप हमेशा हाथ से वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या फिर ईजी या फिर शैम्पू के साथ। और कभी भी इसके ऊपर स्क्रब ना करें और कभी भी इसके ऊपर प्रेस ना करें, बस इतना ही करना है। और यहाँ पर क्योंकि मेरी ड्रेस लाइट कलर की है इसलिए मैं डार्क कलर यूज़ कर रही हूँ। एक्चुअली मेरी ये राउंड ब्रश बहुत दिन हो गई है, तो ये अच्छे से मैं जितना पहले इसकी होती है ना तो बहुत सुंदर, अभी ये नहीं हो रहा है ब्रश, ये बीच में से थोड़ी सी स्प्रेड हो रही है। तो इसके लिए मैं छः नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। अब इसको थोड़ी सी ब्रॉड बनाऊंगी। आप मेरे साथ व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ये मेरे नीचे व्हाट्सएप की नंबर भी जा रही है। और मैंने कुछ दिन पहले जो होते ना संस्कृत के जो वर्ड है, जो बहुत एक सुंदर सी एक प्लेन टॉप के ऊपर मैं बनाई थी अल्फ़ाबेट, तो वो भी आप देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन पे वो उस वीडियो की लिंक ज़रूर शेयर करूँगी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझे बहुत उस वीडियो के बारे में सबने बोला बहुत सुंदर है, इस टाइप की और भी बनाने के लिए, तो आप देख सकते हैं। और इसको भी ज़रूर ट्राई करें। और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए, मुझे भी अच्छा लगेगा और मुझे भी पता चलेगा आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर मैं थ्री डी आउटलाइनर यूज़ कर रही हूँ, बस साइड पे थोड़ी सी रेड कलर यूज़ कर रही हूँ। इसको आप कर भी सकते हैं या फिर छोड़ भी, मतलब स्किप भी कर सकते हैं। और थ्री डी आउटलाइनर नहीं है तो ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश और रेड कलर से भी आप कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये भी मैंने कंप्लीट कर लिया है। है ना सिंपल बट बहुत खूबसूरत। Thank you so much for watching this video. Have a very very good day. Take care. Bye bye.